Welcome to INEXT exam. आज है 20 सितंबर 2022 और 20 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 18 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस यानी कि जेंडर के बेस पर समान कार्य के लिए समान वेतन मिले, जेंडर के बेस पर कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस 18 सितंबर को मनाया जाता है। अच्छा, कल मैंने आपको बताया था कि 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया जाता है, 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस और 17 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस मनाया गया। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, इंजीनियर्स डे और विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया। 11 सितंबर को पैट्रियट डे और विनोबा भावे की जयंती मनाई गई। अच्छा, 11 सितंबर को ही राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 9 सितंबर को हिमालय दिवस और वर्ल्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल डे मनाया गया। 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस, विश्व फिजियोथेरेपी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। अच्छा, 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ही नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर्स डे और अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस मनाया गया। 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया। अच्छा, एक क्वेश्चन और कल मैंने आपको बताया था कि दुनिया में बैम्बू का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है, यानी कि बांस का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है। तो कल ही मैंने आपको बताया है चाइना दुनिया में बांस का सबसे बड़ा उत्पादक है और दूसरे नंबर पे कौन है, इंडिया। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के उपराज्यपाल ने 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्र को समर्पित किया है? तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। इन्होंने अभी पुलवामा में 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्र को समर्पित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, जम्मू कश्मीर तो मैप में देख लीजिए, ये है जम्मू कश्मीर। पहले जम्मू कश्मीर एक राज्य था, अब ये दो केंद्र शासित प्रदेशों में बट गया है। जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है और लद्दाख दूसरा केंद्र शासित प्रदेश है। जम्मू कश्मीर में अभी ग्राम रक्षा गार्ड योजना 2022 लागू हुई। कश्मीर में पहली बार मच्छल महिला क्रिकेट लीग का आयोजन किया गया। देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत जम्मू संभाग की पल्ली पंचायत बनी है। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में चिनाब नदी पर 540 मेगावाट की क्वार जल विद्युत परियोजना को मंजूरी दी गई। अच्छा, जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, दच्चीग्राम नेशनल पार्क है। अच्छा, doctor Salim Ali national park भी जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो अभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जयराम ठाकुर। और हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? राजेंद्र आर्लेकर। अभी हिमाचल प्रदेश में धर्म स्वतंत्रता संशोधन विधेयक 2022 पारित किया गया। मिंजर मेला हिमाचल प्रदेश में मनाया गया। भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार अभी हिमाचल प्रदेश के बकलोह में शुरू हुआ था। ये बकलोह में हुआ है इस बार का वज्र प्रहार एक्सरसाइज। अच्छा, सिंगल यूज प्लास्टिक बाईबैक योजना ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की। नारी को नमन योजना ये भी हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की है। नारी को नमन योजना ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है, थिर गंगा नेशनल पार्क है। हिमाचल प्रदेश ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य भी बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एलआईसी इंडिया लिमिटेड के सीएमडी कौन बने हैं? तो अभी Prasanna Kumar Motupalli LIC India limited के नए सीएमडी बने हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एलआईसी इंडिया लिमिटेड इसकी स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और अब इसके नए सीएमडी बन गए हैं प्रसन्ना कुमार मोटुपल्ली। अच्छा, अभी दूसरी बार भारत के अटॉर्नी जनरल बनेंगे मुकुल रोहतगी। ये दूसरी बार बनेंगे। पहली बार कब बने थे ये? 2017 से 2020 तक ये पहली बार अटॉर्नी जनरल बने थे।
वरिष्ठ राजनयिक प्रकाश चंद्र को एरिट्रिया में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। और विक्रम दुरई स्वामी ये यूके में भारत के हाई कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार नीति आयोग जैसी एक संस्था की स्थापना करेगी? तो अभी महाराष्ट्र गवर्नमेंट नीति आयोग की तरह एक संस्था की स्थापना करेगी। इसके लिए सैद्धांतिक मंजूरी महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे ने दी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अच्छा, अभी मारबत उत्सव नागपुर में मनाया गया। देश की पहली electric double decker AC bus Mumbai में शुरू हुई है। महाराष्ट्र सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की। भारत ने नागपुर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। और भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र। अच्छा, महाराष्ट्र में लोनार झील है, उजानी बाँध है, जायकवाड़ी बाँध है, संजय गांधी नेशनल पार्क है और गुगुमल नेशनल पार्क भी महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया? तो अभी राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की। राजस्थान सरकार स्नातकों के लिए टैक सेंटर का उद्घाटन करेगी। संतोष कुमार सिंह को राजस्थान तकनीक विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है। वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का अनावरण अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जोधपुर में किया। राजस्थान में पुष्कर में सैंड आर्ट पार्क बनकर तैयार हुआ है। भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत राजस्थान में आयोजित की गई और भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक राजस्थान में स्थापित किया गया। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा बना है? तो अभी अंडमान निकोबार भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, स्वच्छ सुजल प्रदेश का प्रमाण पत्र हमारे केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने अंडमान निकोबार के लेफ्टिनेंट गवर्नर को दिया है। अब अंडमान निकोबार के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? एडमिरल डी के जोशी। कौन है? Admiral D K Joshi.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैक डे शुरू करने का फैसला किया है? तो अभी बिहार गवर्नमेंट ने बिहार के स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैक डे शुरू करने का फैसला किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत किया गया है। अब बिहार तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अभी बिहार की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया। फ्लिपकार्ट ने बिहार राज्य कौशल विकास मिशन के साथ समझौता किया है और भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार बिहार में है। अच्छा, बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, ये बिहार का इंपोर्टेंट नेशनल पार्क है। बिहार के लोक नृत्य कौन कौन से हैं? कर्मा, झिझिया, कजरी, झूमुर और झरनी, ये बिहार के लोक नृत्य हैं। अच्छा, कलरव पक्षी महोत्सव भी बिहार में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बजरंग पुनिया ने 2022 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो बजरंग पुनिया ने अभी सर्बिया के बेलग्रेड में पैंसठ किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डूरंड कप का 131वां संस्करण किसने जीता है? तो अभी बेंगलुरु फुटबॉल क्लब ने मुंबई सिटी फुटबॉल क्लब को हराकर डूरंड कप का 131वां संस्करण जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये पहली बार है जब डूरंड कप तीन अलग-अलग राज्यों में हुआ है। तीन राज्यों में अलग-अलग तीन शहरों में हुआ है। वो तीन शहर कौन से हैं? कोलकाता, गुवाहाटी और इम्फाल। इन तीन शहरों में इस बार का डूरंड कप हुआ और Durand cup Bengaluru football club ने जीता है। किसको हराकर जीता है? मुंबई सिटी फुटबॉल क्लब को हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार अनुसूचित जाति के आरक्षण को 6% से बढ़ाकर 10% करेगी? तो अभी तेलंगाना सरकार अनुसूचित जाति के आरक्षण को 6% से बढ़ाकर 10% करेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब तेलंगाना तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना की गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन। अच्छा, भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित होगा। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया अभी हैदराबाद में विकसित हुआ है। तेलंगाना में बोनालू महोत्सव शुरू हुआ। तेलंगाना सरकार ने टे हब सुविधा खोली है। एनटीपीसी ने भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना तेलंगाना में शुरू की और पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट अभी हैदराबाद में स्थापित की जाएगी।
प्राणहिता पुष्करुल त्योहार ये तेलंगाना में मनाया गया। अच्छा, तेलंगाना में कानुमा त्योहार मनाया जाता है। कंवर टाइगर रिजर्व है, अमराबाद टाइगर रिजर्व है, काशु ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क है और महावीर हरिणा वनस्थली नेशनल पार्क भी तेलंगाना में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सियाम के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो अभी विनोद अग्रवाल सियाम के नए अध्यक्ष चुने गए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं विनोद अग्रवाल। यही सियाम, सियाम की फुल फॉर्म क्या है? Society of Indian automobile manufacturers, इसके नए अध्यक्ष चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देवेंद्र झाझरिया ने world para athletics grand prix में कौन सा पदक जीता है? तो देवेंद्र झाझरिया, इन्होंने अभी वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स में रजत पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं देवेंद्र झाझरिया और इन्होंने ही इस बार के world para athletics grand prix में रजत पदक जीता है। ये भारतीय भाला फेंक के खिलाड़ी हैं और इन्होंने 60.97 मीटर भाला फेंक कर ये रजत पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नंजरायण टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है? तो अभी तमिलनाडु सरकार ने नंजरायण टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तमिलनाडु के तिरुपुर जिले में है नंजरायण टैंक, इसको अभी पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया है। आप तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु को अगस्त्य मलाई में अपना पांचवा हाथी रिजर्व मिला है। तमिलनाडु सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है। तमिलनाडु ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की है। स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में तमिलनाडु टॉप पर रहा है। और तमिलनाडु सरकार ने आईटीआई के अपग्रेड के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया है। अच्छा, चिरथई उत्सव तमिलनाडु में मनाया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। जल्लीकट्टू का आयोजन तमिलनाडु में होता है। तमिलनाडु ने अभी तमिल थाई वजधु को अपना राजकीय गीत घोषित किया था। पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु टॉप पर है। फिर मैं आपको बताता हूं, मछली के उत्पादन में तमिलनाडु टॉप पर है, फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश टॉप पर है, सब्जियों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश टॉप पर है, चीनी के उत्पादन में महाराष्ट्र टॉप पर है। अच्छा, तमिलनाडु में मैंने आपको बताया आदिपुरम त्योहार मनाया जाता है, जल्लीकट्टू का आयोजन तमिलनाडु में होता है। अच्छा, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था। क्या? खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर रहा था। और तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 में शंघाई सहयोग संगठन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो 2023 में शंघाई सहयोग संगठन की मेजबानी अपना देश भारत करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको पता है, इस बार का शंघाई सहयोग संगठन उज्बेकिस्तान के समरकंद में हुआ, लेकिन 2023 में शंघाई सहयोग संगठन की मेजबानी अपना देश भारत करेगा। अब शंघाई सहयोग संगठन यानी कि S C O Shanghai cooperation organisation, इसकी स्थापना कब हुई? 2001 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जांग मिंग। कौन है? जांग मिंग। अच्छा, एससीओ के आठ स्थायी सदस्य हैं, जिसमें से छह तो इसके संस्थापक सदस्य हैं और दो बाद में जुड़े थे। अब ये छह संस्थापक सदस्य कौन से हैं? रूस, चीन, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान। और ये दो कौन से हैं? ये दो इंडिया और पाकिस्तान हैं। ये 2017 में एससीओ के सदस्य बने थे। तो इतना आप एससीओ के बारे में याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारत के छिहत्तर में शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो अभी प्रणव आनंद भारत के छिहत्तर में शतरंज ग्रैंड मास्टर बने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में संपत्ति पंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.